फूल माला के साथ अभिनंदन स्वागत किया गया और सब एंडिये के दलों के और से प्रदानमंत्री जी को सुबकामनाई दी कि देश का संचालन और देश को विक्सित राष्ट बनाने के लिए पूरा एंडिये एक जूट हो करके आधरने प्रदानमंत्री नरंदर मोधी जी एक नित्रत में आगे जाने का और देश का सेवा करने का आज क्योंकि ये पहला बैठक था और हमारे पास हाउस को जो बिजनेस है राजसभा लोगसभा का एक सीमित हैं राष्टर पती जी का अभी बाशन पर चर्चा ही था और ओत एन इफ़र्मेशन का ही था तो उसका किया गया और मुख्यरुप से आदर ने प्रदानमंत्र जी का मार्ग दर्शन हुआ है आज प्रदानमंत्र जी ने जो बाते हैं इंडिये के साथियों के साथ सारे MPs को शेर किया है और जो गाइड किया है हम लोगों को एक मंत्र दिये हैं ये बहुत महत्पूर हैं आज सब से पहले तो प्रदान मंत्रजी ने कहा कि हर एक MP सदन में देश सेवा के लिए आए हैं बाकी कोई भी पार्टी का हो किसी भी दल का हो लेकिन देश सेवा यह प्रथम हमारे दायत्य हैं और हरे एंडिये का MP को देश को सबसे उपर रख करके काम करना है यह आदर ने प्रदान म कि इसका जो आचरन है हमारा behavior हमारे conduct उसके बारे में प्रदान मंत्री जी ने बहुत अच्छी तरस से हमको मार्कदर्शन दिया प्रदानमंती जी का कहना है कि हर एक MP अपने अपने छेत्र का विशय को बहुत ही प्रभावी धंग से सदन में रखना चाहिए और रूल के मताबिक नियम के मताबिक देश का और भी कोई बड़ा विशय हो जिसमें रूची है कोई MP पानी के विशय में कोई MP परियावरन के विशय में कोई MP समाजी चेत्र में अलग अलग रूची होता है तो उसमें एक्सपर्टाइज डिवलब करने के लिए प्रदान मंतरी जी ने आगरे किया है और सारे इंडिये के सांसुदों को आदर ने प्रदान मंतरी जी का आगरे है कि हम सदन का नियम पार्लेमिंटरी दिमॉक्रशी का जो सिस्टेम है और एक अच्छा सांसद बनने के लिए जो आचरन की आवशकता है वो पूर रूप से अपनाए है और हम नियम के साथ और पार्लेमेंटी जो कन्विंशन है ट्रेडिशन है उसी के साथ पेश आना चाहिए तो ये प्रदान मंत्री जी का जो मार्क दर्शन रही है मैं मानता हूं कि हर एक MP को खास करके जो पहले बार चू साथ बनने में पूरा आगे मौका मिलेगा और इसी मंतर के साथ हम सब चलेंगे ये हमने तई किया है और इंडिये का कॉर्डिनेशन फ्लोर कॉर्डिनेशन एक जुद में काम करने का बहुत अच्छा सोरूप आज देखने को मिला है और मैं आदेने प्रदान मंत्री जी को दनीवाद देता हूं कि हमारे पहली इंडिये पारलेमेंटरी पाटी मीटिंग में आकर कि हम सब को मार्ट द्रसंड दिया और सारे इंडिये का साथियों को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं सब ने सो प्रतिशत नेता सहीत सारे सदस्र ने आज के पहली इंडिये पार्लिमेंटरी पार्टी बैठक में सम्मीलिट किया और पीम साब ने और एक बहुत महतुपूर्ण आगर किया है हर एक MP को अपने परिवार सहीत परदान मंतरी संग्रालई में जाना चाहिए और आपको मैं बताना चाहता हूँ जो मुख्य बात क्या है परदान मंतरी संग्रालई में पंडित जवाहलल नेहरू से लेकर कि आज के वरतमान आदने परदान मंतरी नरेंदर मोधी तक का पूरा जो जर्णी है उसको बहुत खुबसूरती से दर्शाय गया है उसमें कोई राजनीती कोई एजंडा नहीं है अपने अपने कारेकाल में हर परदान मंतरी ने देश को आगे ले जाने के लिए योगदान दिया है उसको जिकर किया गया है पूरे परदान मंतरी के संग्राले में तो इसमें चाहे वो पहले क्योंकि मोदी जी का आने से पहले कई परदान मंतरियों का जिकर नहीं होते थे जैसे मुरार जी दिसाई फिर बात में चोदरी चरन सिंग फिर चंदर शेकर पिर डेगोडा जी नारसिमाराव जी कई मुख्य मंतरियों का जिकर नहीं होते थे कई परदानमंत्री का जिकर नहीं होते थे तो ये अभी का जो परदानमंत्री संग्राले ये पहला ऐसा एक एफोर्ट किया गया है मौधी जी के दुवारा कि हर एक परदान मंत्री जी का योगदान को देश जानना चाहिए, उसका सराना करना चाहिए, उससे सिख होना चाहिए, हमको उससे सिखना है, जानकरी लेना है, और साथ-साथ उनको स्रदान जली देना है, हर एक परदान मंत्री जी का, जो मूल रूप से इस देश को आगे ल जड़ से अपने constituency से जूरे रहना चाहिए वहां के मुद्दे को पार्लेमेंट में नियम तहट रखना चाहिए और अच्छा सांसत बनने के लिए इदर उदर मतलब वाशन दे करके नहीं रूल के तहट काम करकी अपने मुद्दे को प्रकरुप से पार्लेमेंट का अंदर जाओं जब देश का प्रदानमंत्री संदेश देता है तो मैं यह मानता हूं कि हर एक जन्द को सिर्फ सांसत ही क्यों हर एक जन्द को सीरिसले लेना चाहिए क्योंकि हमारा देश का नेता है हमारा देश का प्रदानमंत्री है हमारा देश के महान जंता ने तीसरी बार लगा सीख मिलता है यह सब के लिए जैसे मैंने कहा कि कॉंग्रेस के MP जैसे कल उनके लीदर आफ ऑपोईशन राहूल गांदीजी ने जो बिहेव किया और जैसे स्पीकर के तरफ में अपना पीट दिखाता है पिर नियम के बाहर बोलता है पिर स्पीकर को स्पीकर को ही इंसल्ट करते हैं तो ऐसा हमारे पार्टी के लोग नहीं करना चाहिए हमारे एंडिय के सासदों को ऐसा जो नियम के बाहर काम नहीं करना चाहिए यह हम सब के लिए तालमेल हो एक हमारा अच्छा पार्लेमेंट पार्फुमेंस होना चे यह आपस का एक तालमेल का और अच्छा सकारत में बैठा को आज प्रदानमंत्री जी का लोग सवा में राष्ट्रपती जी का अविवाशन पे जो धंद्यवाद प्रस्ताव है उसका जवाब चार बजे देंगे आज चार बजे आज के तारिक दो तारिक जुलाई चार बजे प्रदानमंत्री जी का रिप्लाइ होगा राजसावा में कल नग तीन तारिक को राजसावा में अभी समय तैने नहीं हुआ लेकिन लगबख 건강 दोपेर का भारोम बजी एक बजी का बीच में जैसे पार्लेमेंट चलेंगे वहाँ आधर ने चेर्मेन महोदाई से बाचित करके और प्रदान मंत्री ची का रिप्लाई बहुत अच्छी तरह से कल राजसवाब में भी होगा